Friends, welcome to my channel, here is Parminder. आज की वीडियो में हम सीखेंगे Salwar की Stitching करना। इससे पहले हमने Salwar की कटिंग की थी, तो आज हम इसकी Stitching कर लेते हैं। एक ही वीडियो में जब बनाते हैं तो बहुत ही बड़ी बन जाती है, तो इसलिए मैंने इसके तीन पार्ट किए हैं। तो सबसे पहले बेल्ट की सिलाई कर ली है, एक तरफ तो पूरी सिलाई कर ली है और दूसरी तरफ हमें नेफा बनाना है नाड़ा डालने के लिए। तो मैं इस कपड़े को ऊपर से थोड़ा सा ट्रायंगल में फ़ोल्ड कर लेती हूँ तिरछे में, तो उसके बाद उसके ऊपर सिलाई कर लेती हूँ, तो ये अपने आप ही बहुत ही सुंदर सा नेफा मुड़ जाता है। हमारे जहाँ इसे चिड़ी बनाना भी बोला जाता है, आपके यहाँ क्या बोला जाता है आप मुझे ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए, ये मैंने ऊपर से सिलाई कर ली है। तो अब इसका फट्टा भी फ़ोल्ड करेंगे। तो फट्टा फ़ोल्ड करूँगी मैं इसका डेढ़ डेढ़ इंच का, तो डेढ़ इंच पर निशान लगा लिया। तो ऐसे ही सारी सिलाई करेंगे। सिलाई स्टार्ट करेंगे तो पहले एक से दो बार आगे पीछे करके सिलाई कर लें, ताकि जब नाड़ा डालते हैं तो वो जल्दी से उधरता नहीं है उधर से कपड़ा। तो लास्ट में आकर फिर दो से तीन बार आगे पीछे करिए मशीन को और उसके बाद धागे को काट लेंगे। तो ये हमारी बेल्ट तैयार हो गई है। तो अब बाकी की Salwar की हम Stitching करते हैं। तो ये ले लिए हैं मैंने पौंचे और ये कुंदे जो हमने काट के रखे हैं। ये चार कुंदे हैं, दो पहले दो लूँगी, इसमें से निशान लगा लिए हैं ताकि कपड़ा उल्टा सीधा ना हम स्टिच कर लें। तो ऊपर से नीचे की तरफ सिलाई करनी है आसन की, पहले आसन को जोड़ लेंगे। ऐसे हम सिलाई करते हैं ऊपर से नीचे, तो कई बार कपड़ा जो बढ़ जाता है तो नीचे की तरफ निकल जाता है वो। तो अब हम कुंदे को ऐसे खोल लेंगे, तो उसके बाद पौंचे ले लेते हैं जो हमने दो पीस काट के रखे हैं पौंचे के। तो इनमें से एक पौंचे का पीस हम उठाएंगे और उसको कुंदे के साथ जोड़ते हुए हम सिलाई करेंगे। इसको भी वैसे ही ऊपर से नीचे की तरफ सिलाई करना है। आधा आधा इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई करते जाइएगा। तो ये देखिए, एक पौंचा एक कुंदा हमने सिलाई कर लिया है। तो अब हम दूसरी तरफ भी कुंदे के पौंचे को जोड़ लेते हैं। पहले पहले दो कुंदे और दो पौंचे की सिलाई करते हैं हम, तो जल्दी से Salwar की Stitching हो जाती है। तो ऐसे ही इधर भी एक कुंदा और एक पौंचा जुड़ गया है। तो जो दो पीस बचे हैं हमारे पास कुंदे के, वो भी ले लेते हैं और उनकी भी इसके साथ ही Stitching करते हैं हम। नीचे पौंचे वाला कपड़ा है, ऊपर ये कुंदा है, तो ऐसे रखते हुए हम सिलाई कर लेंगे इसकी भी। आधा आधा इंच का मार्जिन लिया है मैंने। तो देखिए, ये अब दोनों तरफ हमने कुंदे जोड़ लिए हैं, सेंटर में ये पौंचा आ गया है हमारा। तो अब लास्ट बचा है कुंदा पौंचा, इसकी भी Stitching कर लेते हैं हम।
तो ऐसे ही सारी Salwar की Stitching हो गई है हमारी। तो ये पौंचे और कुंदे हमने सारे जोड़ लिए हैं, सारी Salwar की सिलाई हो चुकी है। तो अगर कपड़ा बढ़ जाए कुंदे का या पौंचे का तो उसको काट के एक समान कर लीजिएगा पहले आप। तो अब इसको नाप कर देख लेते हैं। देखिए ये साढ़े सात इंच बच गया है हमारा सिलाई करने के बाद। तो आराम से हम सात इंच का पौंचा इसके ऊपर रख लेंगे। तो अब हम ले लेते हैं Salwar. तो सिलाई की है हमने। पहले पीछे की तरफ आसन पे हम एक प्लेट डालेंगे। ये हम बॉक्स प्लेट डालेंगे। इससे क्या होता है, जब हम बैठते हैं तो पीछे की तरफ खिंचाव नहीं पड़ता है Salwar में, और Salwar की बेल्ट उधरने का भी डर नहीं होता है। तो ये बेल्ट ली है मैंने। अब जिस तरफ नेफा नहीं है वो वाला हिस्सा लिया है पीछे की तरफ, उसको नीचे रख लिया बेल्ट को, ऊपर Salwar का कपड़ा रख लिया है। तो यहाँ से सिलाई से सिलाई मिलाते हुए हम इसकी अब Stitching स्टार्ट कर देते हैं। अब हम बेल्ट जोड़ेंगे। पीछे से सिलाई करते हुए हम आगे की तरफ आएंगे। अगर आप बिगिनर्स हैं तो पहले भी आप प्लेट्स डाल सकते हैं। मैं तो साथ साथ ही डालती हूँ प्लेट्स जब भी Salwar की Stitching करती हूँ। तो इसके लिए प्लेट्स की हम जो चौड़ाई रखते हैं दोनों तरफ नौ नौ इंच पर प्लेट्स डालते हैं। तो लेकिन जो मेरे कस्टमर हैं उनको ज़्यादा दूर तक चाहिए तो मैं दस इंच पर प्लेट्स डालूँगी उनके लिए। आप चाहे तो नौ से साढ़े नौ इंच या साढ़े आठ तक भी रखेंगे तो बहुत ही अच्छी प्लेट्स डल जाते हैं हमारी Salwar के और शेप भी बहुत अच्छी आ जाती है। तो अब ये हमने पोंचा ले लिया है, इसके बिल्कुल सेंटर में हम कट लगाएंगे। तो जो प्लेट्स मैंने आपको बोला था जो कि हमारा सीक्रेट प्लेट है तो वो यहीं पर डलेगा हमारा। तो यहाँ पर हमने सिलाई निशान लगाया हुआ है दस इंच पर, वहाँ पर हम प्लेट्स डालना शुरू करेंगे। पीछे की तरफ इसका मुंह करते हुए प्लेट्स का हमें प्लेट्स डालनी है बाहर की तरफ, क्योंकि जब हम सीधा करेंगे तो जो अंदर की तरफ इनका मुंह हो जाएगा प्लेट्स का। छोटी-छोटी प्लेट्स डाल रही हूँ क्योंकि इस Salwar का घेरा थोड़ा कम बना है। लास्ट वीडियो में हमने बड़ी-बड़ी प्लेट्स डाली थी क्योंकि वो सेमी पटियाला Salwar थी। तो गाइस ये सेंटर है बिल्कुल पौंचे का, तो यही वो सीक्रेट प्लेट है जो हम डालते हैं, तो इससे Salwar की शेप बहुत ही अच्छी आती है। ये Salwar का बिल्कुल सेंटर होता है, ये प्लेट हमें बहुत ही ध्यान से डालना होता है। अगर आगे पीछे हो जाएगा तो जब हम प्रेस करते हैं Salwar को तो उसकी क्रीज़ बिल्कुल भी सही नहीं बनती है और आगे पीछे हो जाती है। तो जब भी आप प्लेट्स डालें तो ध्यान रखें कि ये वाला प्लेट जो है बिल्कुल सेंटर में ही आना चाहिए और यहाँ से ही हमें प्लेट को फोल्ड करके इसको डालना है। इससे Salwar की जो क्रीज़ बहुत ही अच्छी बनती है। तो इसको पीछे की तरफ अब करते हुए हम Stitching कर लेंगे।
तो ऐसे ही अब हम सारी प्लेट्स की भी स्टिचिंग कर लेंगे, पीछे की तरफ मुँह करते जाएंगे और प्लेट्स डालते जाएंगे। अगर आप बिगिनर्स हैं तो आप कोई पेन से या ऐसे मैंने जैसे कंदूई ली है ऐसे भी उठा उठा कर फोल्ड करते हुए प्लेट्स को डाल सकते हैं। और इससे भी हाथों से भी बहुत ही सुंदर सी प्लेट्स डल जाती हैं। कोई भी ज़रूरत नहीं कि पहले हम प्लेट्स डालें उसके बाद इसकी स्टिचिंग करें। तो अब सेंटर में भी हमें थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ना होता है, एक से डेढ़ इंच अंदर तक प्लेट्स नहीं लेकर आनी होती बिल्कुल ही। तो ये सेंटर आ गया है, तो अब हम दूसरी तरफ की प्लेट्स डालेंगे। तो इनका मुंह अब हमारी तरफ करेंगे हम अपनी तरफ। तो मैंने पहले भी बताया, जब हम सीधा करते हैं salwar को तो ये अंदर की तरफ हो जाता है मुंह प्लेट्स का। तो इस तरह भी हम वैसे ही छोटी-छोटी प्लेट्स डालते जाएंगे और स्टिचिंग करते जाएंगे। इस तरफ भी पौंचे का सेंटर वैसे ही करेंगे और यहाँ पर निशान लगा लेंगे, क्योंकि इस तरफ भी हमें वही वाला प्लेट डालना है जो कि बिल्कुल क्रीज़ बनाता है salwar की। और पीछे से भी लेते हुए कपड़े पर निशान लगा लें पहले, नहीं तो ऐसा ना हो कि हम सारे कपड़े की ही प्लेट डालें और पीछे तक कपड़ा बचे ही ना। तो ये सेंटर आ गया है। तो ये मैंने प्लेट को अंदर की तरफ करते हुए इसको भी स्टिच कर लिया है सेंटर वाली प्लेट को, और बाकी प्लेट्स भी डाल ली हैं। तो आधा आधा इंच का मार्जिन लेते हुए सारी मैंने प्लेट्स डाल ली हैं और salwar के साथ बेल्ट को जोड़ लिया है। तो अब इसकी हम डबल सिलाई कर लेते हैं। इससे क्या जल्दी से salwar उधड़ती नहीं है बैठने उठने में, तो पक्की हो जाती है सिलाई हमारी। तो ये प्लेट्स तो हमारे देखिए कितने सुंदर से डल गए हैं। तो मैं जो हमने नाड़ा काट के रखा था उसकी भी सिलाई कर लेते हैं। ऐसे उसको फोल्ड कीजिएगा और इसके सेंटर में सिलाई लगाइएगा नाड़े के। अगर आप नाड़ा डाल के देते हैं तो कस्टमर बहुत ही खुश हो जाता है। तो लीजिए, ये हमारी salwar बिल्कुल सिलाई होकर तैयार हो चुकी है और प्लेट्स देखिए कितने सुंदर आए हैं इसके। और ये हमारा बिल्कुल जो सेंटर वाला प्लेट था जो हमने सेंटर में डाला है, जिससे कि salwar की क्रीज़ बहुत ही अच्छी बनती है। तो इसके पौंचे हम अब नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे, वरना ये वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी। सो आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा और इसे अपने फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर करेंगे। Thanks for watching and subscribe my channel and press the bell icon for more and more videos. Thank you.